हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education & News. आज हम बात करेंगे Rajasthan university of health science के द्वारा आयोजित होने वाली BSc nursing, paramedical, BPT, physiotherapy, इसके अलावा फार्मेसी की जो प्रवेश परीक्षा है उसके बारे में अपडेट की। देखिए दोस्तों, मैं आपको ये जानकारी पहले से लगातार सिलसिलेवार तरीके से देता आ रहा हूँ और आज फिर यही बात कहने जा रहा हूँ कि बहुत से बच्चे ये कह रहे हैं कि सर फॉर्म के बारे में कोई स्पेशल और स्पेसिफिक अपडेट है क्या? बिल्कुल है। मैं ये दावे के साथ कह रहा हूँ कि आपके जो इस, इस बार फॉर्म है वो बिल्कुल भी डिले नहीं होंगे। अब सेप आपके अक्टूबर के पहले सप्ताह में, अक्टूबर के पहले सप्ताह के अंदर फॉर्म निकलेंगे। तो क्या ये कोई ऑफिशियल न्यूज़ है क्या? बिल्कुल ये ऑफिशियल न्यूज़ है। और ये अब Rajasthan university of health science ने खुद ऑफिशियली ये बयान जारी कर दिया है कि हम अक्टूबर के पहले सप्ताह में फॉर्म जारी करेंगे। तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक के अंदर दोस्तों, अक्टूबर के फर्स्ट वीक में बीएससी नर्सिंग के लिए, फार्मेसी के लिए, पैरामेडिकल और बीपीटी के लिए एंट्रेंस एग्जाम हेतु नोटिफिकेशन जारी हो रहा है। और जैसे ही यह नोटिफिकेशन जारी होगा उसके जस्ट बाद में आपको कितना टाइम मिलेगा फॉर्म भरने का वो भी देख लो। आपको फॉर्म भरने का दोस्तों एक मंथ का क्या मिलेगा, समय मिलेगा। मतलब ये कि आपके जैसे कि फॉर्म जारी होते हैं सात अक्टूबर को, तो यह सात नवंबर तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे और इसके जस्ट पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपके प्रवेश पत्र जारी होंगे। तो सर परीक्षा होगी कब? तो परीक्षा होगी दोस्तों दिसंबर के फर्स्ट वीक के अंदर। अब जो जानकारी दे रहा हूँ वो ऑथेंटिक जानकारी है। क्यों? क्योंकि वर्तमान की परिस्थितियाँ ही कुछ इस तरह से है। अब देखिए दोस्तों, ऐसा तो है नहीं कि मैं ही वहाँ से सारी चीज़ें जारी करवा रहा हूँ, ये किसी के हाथ की बात नहीं है। ये यूनिवर्सिटी तय करती है कि उन्हें कब सहूलियत होगी फॉर्म जारी करवाने में, परीक्षा करवाने में। हम यूनिवर्सिटी के हवाले से सही सही जानकारी दे सकते हैं। अब जो यूनिवर्सिटी ने जानकारी दी है और जो ऑफिशियल जानकारी दी है, क्योंकि अब इस जानकारी में कतई कहीं कोई समझौता नहीं होगा। कुल मिला के बात यह है कि अब यूनिवर्सिटी अक्टूबर के पहले सप्ताह में फॉर्म निकालेगी, एक महीने तक फॉर्म भरे जाएंगे दिस नवंबर तक, और इसके जस्ट बाद दिसंबर के पहले सप्ताह में आपकी परीक्षा हो जाएगी। तो दोस्तों ये बड़ी न्यूज़ है, ठीक है। सिलेबस को लेकर के मैंने अलग से वीडियो डाल दिया है। तो बीएससी नर्सिंग का क्या सिलेबस है अगर आपको देखना है, फार्मेसी का सिलेबस देखना है तो आप अलग से वीडियो विजिट कर लो, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक जानकारी और देना चाहता हूं, आप Vijay Education & News के टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, ताकि वहां पर आपको समय समय पर इस प्रकार की अपडेट मिलती रहेगी, ठीक है। फॉर्म भरने के लिए फीस कितनी रहेगी? तो फॉर्म भरने की फीस पंद्रह सौ रुपये है जनरल और ओबीसी के लिए, और साढ़े सात सौ रुपये फीस रहेगी किसके लिए, एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। इसके अलावा जिन बच्चों ने ई डब्ल्यू एस के जो है नहीं बनाए हैं अभी तक सर्टिफिकेट, वो बना सकते हैं कि क्योंकि ई डब्ल्यू एस की मेरिट बहुत डाउन रहती है। अब जो बच्चे बीएससी नर्सिंग की तैयारी कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम की, तो उन बच्चों को ये भी बताना चाहता हूँ कि आगे एम्स का एग्जाम भी है, जिन्होंने एम्स का फॉर्म भरा है तो वो एम्स के साथ साथ ये फॉर्म भी ज़रूर भरना, क्योंकि राजस्थान के अंदर S M S college, R U H S, S N medical college बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के कॉलेज हैं जिनमें बहुत ही अच्छी तैयारी करवाई जाती है बीएससी नर्सिंग की, तो इसलिए आप ज़रूर फॉर्म भरना। इसके अलावा दोस्तों एक बात और आपको बताना चाहता हूं कि आप अगर एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई करना, और यहाँ जितना भी सिलेबस रहेगा वो आर बी एस सी का रहेगा। बीएससी नर्सिंग में ट्वेल्थ आर बी एस सी का सिलेबस आता है, जबकि पैरामेडिकल के अंदर इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों का आता है, ठीक है ना। तो ये सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। एक ही नोटिफिकेशन जारी होता है दोस्तों, बीपीटी के लिए, पैरामेडिकल के लिए और फार्मेसी के लिए और बीएससी नर्सिंग के लिए। तो बहुत से बच्चे मेरे से ये पूछ रहे हैं कि सर मैं एक ही फॉर्म भर सकता हूँ क्या बीएससी नर्सिंग के लिए? नहीं, आप बीएससी नर्सिंग के लिए भी भर सकते हो, आप पैरामेडिकल फार्मेसी के लिए भी भर सकते हो, दो या तीन फॉर्म भर सकते हो, ठीक है ना। परीक्षा दो अलग अलग दिन होगी। अब बच्चे पूछ रहे हैं कि सर पेपर ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा? ये मैंने पहले ही बता दिया था, अब और बता रहा हूँ, पेपर ऑनलाइन होगा और सेंटर आपका जयपुर रहेगा, ठीक है। 99% परसेंटेज संभावना जयपुर सेंटर की है। संख्या बढ़ती है तो फिर जोधपुर या जो बड़े डिवीज़न है वहाँ पे सेंटर मिल सकते हैं। अब गवर्नमेंट सीटें कितनी हैं? तो टोटल गवर्नमेंट सीटें लगभग 800 के लगभग है बीएससी नर्सिंग के अंदर, ठीक है। और अलग अलग कोर्सेज में अलग अलग है, जैसे 200 के लगभग पैरामेडिकल में भी है, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आपको गवर्नमेंट सीटों पर अपना निशाना रखना है, और यदि किसी का गवर्नमेंट कॉलेज में नंबर नहीं आता है तो इसी टेस्ट के द्वारा आपको प्राइवेट कॉलेज भी मिल जाएगा। और प्राइवेट कॉलेज अगर इस टेस्ट के थ्रू लोगे तो फ़ायदा ये है कि आपका फालतू का डोनेशन नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो अधिक से अधिक बच्चे जैसे ही अक्टूबर पहले वीक में नोटिफिकेशन जारी हो फॉर्म भरवाएं, और किसी भी तरह की कोई दुविधा है, कोई दिक्कत है, आप मेरे को जो है मैसेज करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, ठीक है। इसके अलावा अपना फेसबुक पर भी Vijay Education & News के नाम से एक पेज बना हुआ है, इंस्टाग्राम पर भी Vijay Education & News के नाम से पे, पेज बना हुआ है, आप उन्हें फॉलो करें, उस पर कॉमेंट करें, आपको तुरंत जानकारी दी जाएगी और जो भी जानकारी होगी वो ऑथेंटिक होगी। आप डायरेक्ट मेरे को जो है इवनिंग के समय जो है कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। Thank you दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।